घर बैठे फेशियल करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप ये ALPS GOODNESS की फेशियल किट्स को ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी अफोर्डेबल हैं, अंडर हंड्रेड आपको मिलेंगी और 41 ranges में अवेलेबल हैं। तो आप अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग, स्किन कंसर्न के अकॉर्डिंग इसको चूज़ कर सकते हैं। मैं इधर aloe vera facial kit use कर रही हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है एलोवेरा जेल मेरे स्किन को काफ़ी हद तक सूट करता है। और इसमें एलोवेरा के साथ साथ है tea tree oil, salicylic acid, glycolic acid, triclosan, aloe vera extract और टोकोफेरिल एसीटेट। और इन सारी चीज़ों के बारे में अच्छे से देख चुकी हूँ, कोई भी हार्मफुल चीज़ें इसमें यूज़ नहीं की गई हैं। ये जो facial kit है ये 5 स्टेप्स में है, cleanser, scrub, toner, cream and mud mask. तो चलिए अब इसको एक बार यूज़ करके देख लेते हैं कि ये मेरी स्किन पे कैसे काम करता है। तो फर्स्ट स्टेप है क्लेंज़र। क्लेंज़र को अपने फेस पे अच्छे से लगा लेंगे और जेंटली 3 से 5 मिनट तक मसाज करेंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ मसाज नहीं करनी है, हल्के हाथों से मसाज कीजिएगा। और क्लेंज़र से आपकी जितनी भी डर्ट है स्किन पे, जो भी गंदगी है वो सारी निकल जाएगी, आपका फेस अच्छे से क्लीन हो जाएगा और आगे के जो स्टेप्स हैं उनको करने के लिए तैयार हो जाएगा। क्लेंजिंग करने के बाद आप अपने फेस को वॉश भी कर सकते हैं या फिर किसी टॉवल से, कॉटन से आप इसको वाइप भी कर सकते हैं। सेकंड स्टेप है स्क्रब। तो स्क्रब को मैं अच्छे से अपने फेस पे लगा लूँगी और नोज़ एरिया पे, चिन एरिया पे जहाँ पर ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स बहुत ज़्यादा होते हैं वहाँ पर अच्छे से मसाज कर लेंगे। आप चाहें तो इसके पहले स्टीम भी ले सकते हैं जिससे जो भी ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं वो अच्छे से रिमूव हो जाएँ। और जब ये स्क्रब मैं कर रही थी ना तो मुझे थोड़ी थोड़ी सी टिकलिंग हो रही थी और क्योंकि इसमें सैलिसिलिक एसिड है, ग्लाइकोलिक एसिड है, तो इस कारण से भी हो सकती है, पर हल्की सी टिकलिंग होती है। इसलिए इस किट को सेंसिटिव स्किन वाले बिल्कुल भी यूज़ ना करें या फिर जिनको सैलिसिलिक एसिड, ग्लाइकोलिक एसिड ये सूट नहीं करता है वो लोग भी इसको यूज़ ना करें। और इसको अच्छे से मसाज करने के बाद आप वाटर से वॉश कर सकते हैं या फिर वाइप भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है टोनर। तो टोनर लगाने के बाद आपको कोई भी सेंसेशन नहीं होगा और आप इसको अच्छे से मसाज कर लीजिए फेस पे। 3 से 5 मिनट तक इसको भी मसाज करना है, जब तक ये एब्जॉर्ब ना हो जाए स्किन पे तब तक आप इसको मसाज करते रहिए। और जब ये एब्जॉर्ब हो जाए तो आप इसको वाइप भी कर सकते हो या फिर इसको लगा रहने दीजिए और आप नेक्स्ट स्टेप फॉलो कर सकते हैं। ये जो किट है ये वन टाइम यूज़ के लिए है, तो आपको एक बार में ही फिनिश करना है, पर इसकी क्वांटिटी ठीक ठाक है तो एक बार में दो लोग भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसा भी आप कर सकते हो कि घर पे दो लोग हैं तो दो लोग एक बार में यूज़ कर लीजिए।
टोनर यूज़ करते टाइम मुझे बिल्कुल भी टिकलिंग नहीं हुई जैसे कि स्क्रब के टाइम पे हो रही थी। पर जब मैंने इसको परचेज़ कर लिया था, इसके बाद मैंने रिव्यू चेक किए तो बहुत सारे लोगों ने ऐसे कहा था कि इसको लगाने के बाद उनको बर्निंग सेंसेशन होती है। वो इसलिए भी हो सकती है क्योंकि एक्ने प्रोन स्किन पे आप इसको यूज़ करते हैं और अपने स्किन पे बेंजिल परऑक्साइड या फिर रेटिनॉल जैसे ट्रीटमेंट ले रहे हैं जो कि स्किन को सेंसिटिव बना देती हैं थोड़ा, तब आप इसको यूज़ करोगे तो आपको काफ़ी बर्निंग सेंसेशन होगा। तो इसको सोच समझ के यूज़ करें। आपकी स्किन पे थोड़ी सी भी कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम्स हैं तो आप इसको यूज़ बिल्कुल भी नहीं करें।
तो अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है क्रीम। क्रीम को 10 से 15 मिनट तक अपने फेस पे अच्छे से मसाज करना है। और ये जो क्रीम है इसकी फ्रेगरेंस इतनी अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी फ्रेगरेंस है, माइल्ड है पर बहुत प्यारी फ्रेगरेंस है। और इसको अच्छे से फेस पे मसाज कर लूँगी। और जब मैं इसको मसाज कर रही थी तो मेरे स्किन पे जो बर्निंग सेंसेशन है बहुत ज़्यादा हो रहे थे और सच में बहुत ज़्यादा हो रहे थे कि मुझे तुरंत ही इसको वॉश करना पड़ा। मैंने बहुत ज़्यादा देर मसाज नहीं किया और पानी से अप, अपने फेस को वॉश कर लिया।
तो इसको लगाने के बाद जैसे ब्लीच लगाने पे होता है ना फील, वैसा ही होता है। तो मुझे तो डर लगा तो मैंने अपना फेस वॉश कर लिया। तो अब मैं पैक अप्लाई करती हूँ। इसका जो पैक है बहुत ज़्यादा थिक है तो आपको वाटर मिक्स करना पड़ेगा, तब आप इसको अपने फेस पे अप्लाई कर पाओगे। इसको जब तक का ये ड्राई नहीं हो जाता तब तक अप्लाई करके रखिए और फिर फेस को वॉश कर दीजिए। इसको लगाने के बाद कोई भी सेंसेशन नहीं हुए, काफ़ी सूदिंग लग रहा था, काफ़ी फ्रेश फील हो रहा था इसको लगाने के बाद। आ, पर आ, ये फेस को अच्छे से क्लीन करता है, आपका फेस फ्रेश लगेगा, पर ऐसा कुछ अलग से काम नहीं करता है। आप कोई भी facial kit यूज़ करोगे आपको थोड़ी सी फ्रेशनेस लगेगी, आपको आपका फेस क्लीन लगेगा क्योंकि आप इतनी देर मसाज करते हो। तो ये उतना ही काम करता है, ऐसा अलग से कुछ इसने ख़ास काम नहीं किया। तो सेंसिटिव स्किन वालों के लिए तो ये है ही नहीं और बड़ा सोच समझ के आप इसको परचेज़ कीजिएगा। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि एक बार लेना ही चाहिए क्योंकि और भी अच्छी अच्छी किट्स मार्केट में अवेलेबल हैं और जो कि अफोर्डेबल भी हैं। तो I hope ये जो वीडियो पसंद आया होगा, तो पसंद आया है लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।